अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। संकल्प शक्ति वो जादुई शक्ति है जिससे हम व्यक्ति, परिस्थिति तो क्या, इस संपूर्ण कायनात को बदल सकते हैं। परंतु अधिकतर लोग इस संकल्प शक्ति के महत्व को न जानने के कारण इसे व्यर्थ गवा देते हैं और स्वयं ही इन व्यर्थ संकल्पों के मायाजाल में उलझे रहते हैं। संकल्पों को समर्थ बनाने की, वह इन्हें विश्व सेवा प्रति यूज करने की विधि को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब आज हम बात करेंगे 31 मार्च 1986 के महावाक्यों पर। इसका टॉपिक है सर्वशक्ति संपन्न बनने तथा वरदान पाने का वर्ष। परमात्मा कहते हैं, इस समय जो श्रेष्ठ आत्माएं सर्वशक्तियों के सर्व खजानों के मालिक बनते हैं, वह मालिकपन के संस्कार भविष्य में भी विश्व के मालिक बनाते हैं। परमात्मा ने कहा कि बालक तो सभी हैं, बाबा और मैं यह लगन सभी बच्चों में अच्छी लग गई है। बालकपन का नशा तो सभी में है, लेकिन बालक सो मालिक अर्थात बाप समान बनना। तो सब बालकपन और मालिकपन को थोड़ा स्पष्ट करें।
हम सबको बाबा ने एक बहुत सुंदर स्लोगन दिया, बालक सो मालिक, मालिक सो बालक। क्योंकि हम जब परमात्मा के बच्चे बनते हैं, बालक बनते हैं, तो जो परमात्मा के खजाने हैं, शक्तियां हैं, वो सब अपनी हो जाती हैं, उसके हम मालिक बन जाते हैं।
जी।
तो बालक सो मालिक तो हम हैं ही, क्योंकि परमात्मा ने अपने पास कुछ भी नहीं रखा। जो उनके पास ज्ञान का, गुणों का, शक्तियों का खजाना है, सब अपने बच्चों को दे दिया।
जो इस समय इसके अधिकारी बन जाते हैं, उसको अपना बना लेते हैं, वही विश्व महाराजन बनते हैं।
जी।
परमात्मा हम सबको कह रहे हैं बालक सो मालिक, इस समय बच्चे बनते हो और साथ साथ मालिक बन करके अगर कोई कार्य आपको मिलता है और कर लेते हो तो फिर मालिक बनने के बाद बालक बन जाओ, उसका भी अहम ना आए कि मैं कर रहा हूँ, मैं मालिक हूँ।
जी।
तो परमात्मा इस बैलेंस पर हम सबको बहुत ध्यान खिंचवाते हैं। बालक सो मालिक और मालिक सो बालक बन करके रहेंगे तो इस संगठन में आराम से चल सकेंगे, सबके साथ मिल करके चल सकेंगे और आने वाले विश्व में आप मालिक बन करके राज्य कर सकेंगे।
जी। परमात्मा कहते हैं कि मालिकपन अर्थात हर कदम स्वतः ही संपन्न स्थिति में स्वयं का होगा और सर्वप्रति भी होगा। इसको कहते हैं मास्टर अर्थात बालक सो मालिक। मालिकपन की विशेषता जितना ही मालिक उतना ही विश्व सेवाधारी के संस्कार सदा इमर्ज रूप में है। जितना ही मालिकपन का नशा उतना ही साथ साथ विश्व सेवाधारी का नशा, दोनों की समानता हो, यह है बाप समान मालिक बनना।
कई बार हम मालिक तो बन जाते हैं और जो मालिक बन जाते हैं वो दूसरों पर आर्डर करना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर परमात्मा मालिक का बहुत सुंदर अर्थ बता रहे हैं। जैसे खुद मालिक हैं और मालिक बन करके बच्चों के बीच में सेवाधारी बनकर आए।
जी।
हमेशा कहते हैं मैं आपका ओबीडियंट सर्वेंट हूँ।
जी।
ऐसे ही बच्चों को भी बाबा कहते हैं मालिक बन करके सर्व शक्तियों पर अधिकार रखो और सर्व शक्तियों को प्रयोग में लाओ, यूज करो, लेकिन हमेशा अंदर की स्थिति ये रहे कि मैं तो सेवाधारी हूँ।
हम्म।
कभी भी मालिकपन का उल्टा नशा नहीं आएगा, नम्रता आ जाएगी, निर्माणता आ जाएगी और हर कार्य में अपने आप को समर्पण कर सकेंगे कि मैं मालिक भी हूँ तो मैं सेवाधारी भी हूँ।
जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि नॉलेज और प्रत्यक्ष कर्म में अंतर है। कई बच्चे इस समानता में बाप समान प्रत्यक्ष कर्म रूप में अच्छे देखे। कई बच्चे अभी भी बालकपन में रहते हैं, लेकिन मालिकपन के उस रूहानी नशे में बाप समान बनने की शक्तिशाली स्थिति में कभी स्थित होते हैं और कभी स्थित होने के प्रयत्न में समय चला जाता है। तो सब नॉलेज और प्रत्यक्ष कर्म में जो अंतर आ जाता है, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
कई बार ज्ञान बहुत अच्छा होता है, प्रैक्टिकल जीवन अलग प्रकार की होती है। तो परमात्मा कह रहे हैं नॉलेज तो है सबके पास, एक दूसरे के पास ज्ञान बहुत है, लेकिन वो कर्म में दिखाई दे। अगर आप मालिक बन करके कोई कर्मेंद्रियों से कर्म करा रहे हो तो अधीनता नहीं रहेगी।
जी।
मालिकपन का नशा हम सबको रहना चाहिए, लेकिन कई बार मालिक होते भी बालक बन जाते हैं, कहते नहीं मैं तो छोटा हूँ, मैं कैसे कर सकता हूँ।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है इसके लिए बालक आप नहीं बने हैं, बालक परमात्मा के वारिस हैं, इसलिए बालक हैं।
हम्म।
बाकी आप अपने आप के, अपनी कर्मेंद्रियों के मालिक हैं और मालिक बन करके इन कर्मेंद्रियों से कर्म कराओ, अधिकारी बन करके रहो तो कभी भी अधीन नहीं होंगे। इसलिए परमात्मा हम सबको बालक और मालिक का बहुत सुंदर अर्थ बताते हैं।
परमात्मा कहते हैं कि लक्ष्य सभी बच्चों का यही है कि बाप समान बनना ही है। लक्ष्य शक्तिशाली है। अब लक्ष्य को संकल्प, बोल, कर्म, संबंध संपर्क में लाना है। इसमें अंतर पड़ जाता है। कोई बच्चे संकल्प तक समान स्थिति में स्थित रहते हैं, कोई संकल्प के साथ वाणी तक भी आ जाते हैं, कभी-कभी कर्म में भी आ जाते हैं, लेकिन जब संबंध संपर्क में आते, सेवा के संबंध में आते, चाहे परिवार के संबंध में आते, इस संबंध और संपर्क में आने में परसेंटेज कभी कम हो जाती है। तो सब इस परसेंटेज कमी का क्या कारण है?
हम सबके सामने लक्ष्य तो सदा याद रहता है कि हमें बाप समान बनना है, और बाप समान बनने के लिए हमारे संकल्प, हमारे बोल, हमारे कर्म, हमारा संबंध, संपर्क सब बाप जैसा हो, उसमें थोड़ा बहुत अंतर पड़ जाता है।
जी।
तो परमात्मा कहता है लक्ष्य तो बहुत ऊंचा रखा है और उस लक्ष्य के प्रमाण संकल्प में भी रहता है कि हमारे संकल्प बाबा जैसे ही होने चाहिए।
जी।
फिर कभी-कभी वाणी तक भी हम आ जाते हैं, जैसे बाबा ने महावाक्य उच्चारण किए, ऐसे वाणी भी हमारी बहुत अच्छी हो जाती, ज्ञान युक्त हो जाती, कर्म में भी आ जाते हैं। लेकिन जब प्रैक्टिकल संबंध संपर्क में आते हैं, व्यवहार में आते हैं, तो उसमें अंतर दिखाई देता। कैसे बाबा ने हर बच्चे के संबंध संपर्क में आते हुए बैलेंस रखा, न्यारे प्यारे रहे, कैसे उनकी पालना की, उसमें अंतर पड़ जाता है। तो परमात्मा कहते हैं लक्ष्य तो आपने रखा है बाप समान बनने का, लेकिन बाबा का संकल्प कैसा, बोल कैसे, कर्म कैसे, संबंध संपर्क कैसा, वो सब सामने रख करके बाबा जैसा है तो करना, नहीं तो छोड़ देना है। तो ये बैलेंस अगर आ जाएगा तो हम बाप समान बन सकते हैं।
सब जब हम संबंध संपर्क में आते हैं तो पुराने संस्कार स्वभाव इमर्ज होते हैं, क्योंकि जब तक वो चीज़ हमारे तक सीमित है तब तक वो इमर्ज नहीं होता, और हमारा कर्मों का अकाउंट भी अन्य आत्माओं के साथ ही है। तो कहीं ना कहीं ये कारण बन जाता है कि हम संबंध संपर्क में अक्सर अपनी परसेंटेज को कम कर देते हैं।
उसका कारण तो यही है, लेकिन बाबा अपने समान बनाना चाहते हैं, क्योंकि बाबा भी अपने इतने सब परिवार के बीच में संबंध संपर्क में आ रहे हैं।
जी।
brahma baba को भी सब संबंध संपर्क में रहते हुए न्यारे प्यारे देखा, उन्होंने अपनी ऐसी स्थिति बनाई।
निराकार परमात्मा के साथ संबंध संपर्क निभाना सहज है, लेकिन साकार में ब्रह्मा बाबा ने कैसे संबंध संपर्क निभाया, सबके बीच में रहे, सबके साथ रहे, सबको सम्मान दिया, सबकी सुनी, सबका सहन किया और उसके बीच में रहते हुए अपनी कर्मातीत स्थिति बना ली।
जी।
तो हम ब्रह्मा बाबा के समान संगम पर बन जाएं, ये हमारा जीवन का लक्ष्य है। उन्होंने कैसे संबंध संपर्क निभाया, किसी को छोड़ा नहीं, किसी को ठुकराया नहीं, सबको साथ लेकर के चले। बाबा तो कई बार कहते हैं मैंने तो किसी को नहीं छोड़ा, वो भले छोड़ के चले गए।
जी।
हम ऐसे ही संबंध संपर्क में आते हुए न्यारे और प्यारे रहें, सबके साथ रहें, तो हिसाब किताब तो बनाए हैं, वो तो प्रैक्टिकल आते हैं सामने, लेकिन अगर ब्रह्मा बाबा को हम सामने रखते हैं, कैसे उन्होंने सबके साथ निभाया, ऐसे हम भी बन सकते हैं।
हम्म। परमात्मा आगे कहते हैं कि बाप समान बनना अर्थात एक ही समय संकल्प, बोल, कर्म, संबंध सब में बाप समान स्थिति में रहना। कोई दो में रहते, कोई तीन में रहते, लेकिन चारों ही स्थिति जो बताई उसमें कभी कैसे कभी कैसे हो जाते हैं। तो परमात्मा का बच्चों के प्रति सदा अति स्नेह भी है। स्नेह का स्वरूप सिर्फ अव्यक्त का व्यक्त रूप में मिलना नहीं है, लेकिन स्नेह का स्वरूप है समान बनना।
क्योंकि वो समान बनाने के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं। अव्यक्त से व्यक्त में आने का यही एक मतलब है, यही एक अर्थ है। क्योंकि इतना समय बाबा अव्यक्त होने के बाद साकार में आकर के बच्चों से मिल रहे हैं, इतनी ऊंची पढ़ाई और पालना दे रहे हैं, उसके पीछे लक्ष्य यही है। केवल मिलन मना करके चले गए, बच्चों को खुश करके गए, ऐसा नहीं है। बाबा अपने समान बच्चों को बनाना चाहते हैं। जैसे ब्रह्मा बाबा कर्म क्षेत्र पर कर्म करते हुए ऐसा गुप्त पुरुषार्थ किया जो अपनी संपन्नता को प्राप्त करके अव्यक्त बन गए, ऐसे ही बच्चों को भी बनना है।
जी।
तो बाबा कह रहे हैं कि दो में तो बन जाते हैं, संकल्प बोल तक होता है, लेकिन जब कर्म और संबंध में आते हैं तो अंतर पड़ जाता है।
जी।
तो सबके बीच में, सबके साथ सब कर्म करते हुए भी हम ऐसे बन सकें, उसके लिए ब्रह्मा बाबा को सामने रखो और जैसे ब्रह्मा बाबा व्यक्त से अव्यक्त बन गए, ऐसे आप बच्चे भी बन सकते हो।
परमात्मा इसलिए कहते हैं कि परमात्मा बच्चों को सदा बहुत काल के लिए विशेष दृढ़ता की तपस्या द्वारा स्वयं को तपाना अर्थात मजबूत करना, परिपक्व करना, इसके लिए यह विशेष समय दे रहे हैं। सब इस परिपक्वता की अवस्था पर पहुंचने का ये जो तरीका परमात्मा ने बताया, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि जब तक संकल्पों में दृढ़ता नहीं है, कई लोग क्या करते हैं कि योग में बैठ जाते हैं, समझते हैं हम तो तपस्या कर रहे हैं, परिवर्तन हो जाएगा।
जी।
परमात्मा तपस्या का बड़ा गहरा अर्थ बता रहे हैं। तपस्या है क्या चीज़? तपस्या माना ही संकल्पों में दृढ़ता।
जब दृढ़ता आ जाती है कि ये करना है, ये नहीं करना है, तो वो संकल्प में जितना हम स्थायी रहते हैं वो संकल्प ही तपस्या कहलाते हैं। और उस तपस्या के संकल्प में जो दृढ़ता है, उस दृढ़ता से हमारे जीवन में परिवर्तन आता है।
हम्म। जी।
तो परिवर्तन का आधार तपस्या है, लेकिन तपस्या किसको कहा जाता, वो परमात्मा कह रहे हैं वो है दृढ़ता संपन्न संकल्प।
जी।
जब आपके संकल्प में आता है कि मुझे करना ही है, मुझे बनना ही है, ये कमी कमजोरियों को मुझे ख़त्म ही करना है, तब आप तपस्वी हैं, और तपस्वी हैं तो परिवर्तन सहज आ जाएगा।
जी। परमात्मा कहते हैं कि समर्पण होना अर्थात स्वयं को सर्व प्राप्तियों में परिपक्व बनाना। समर्पणता का अर्थ ही है संकल्प, बोल, कर्म और संबंध, इन चारों में ही बाप समान बनना। सब समर्पणता के इस गुह्य अर्थ को थोड़ा स्पष्ट करें।
क्योंकि समर्पण तो कई सोचते हैं हमने अपने आप को समर्पण कर दिया, कोई तन से जैसे समर्पण हो गए, तो समर्पण होने के समझते हैं कि हम यहाँ रह रहे हैं, हम यहाँ सेवाएं दे रहे हैं, हम समर्पण हैं।
हम्म। जी।
परमात्मा कहते हैं इसकी बड़ी गुह्यता है, समर्पण हो गए हो तो मजबूत परिपक्व होने चाहिए। आपके संकल्पों में दृढ़ता हो, आपके बोल में दृढ़ता हो, आपके कर्म में दृढ़ता हो। जो brahma baba ने किया ऐसे अगर आपके संकल्प, बोल, कर्म, संबंध हैं तो माना आपके संकल्पों में दृढ़ता है, तपस्या है, और यही वास्तविक समर्पणता है। समर्पण होना माना अपने संकल्पों को भी अर्पण कर देना। अपने संकल्प रहते ही नहीं हैं, जो संकल्प बाबा के वो संकल्प मेरे, जो बोल उनके वही बोल मेरे, जैसे उन्होंने कर्म किया वैसे कर्म मुझे करना, इसको कहते हैं समर्पण।
जी। जी।
तो अर्पण कर देना, सब कुछ अर्पण कर दिया माना संकल्प, बोल, कर्म उनके समान हो जाने चाहिए।
जी। परमात्मा कहते हैं कि विशेष रूप में शुद्ध संकल्प की शक्ति से जमा का खाता और बढ़ाना है। शुद्ध संकल्प की शक्ति का विशेष अनुभव अभी और अंतर्मुखी बन करने की आवश्यकता है। शुद्ध संकल्पों की शक्ति सहज व्यर्थ संकल्पों को समाप्त कर दूसरों के प्रति भी शुभ भावना, शुभ कामना के स्वरूप से परिवर्तन कर सकते हैं। सब शुद्ध संकल्पों की शक्ति को थोड़ा स्पष्टता से बताएं।
शुद्ध संकल्प की शक्ति जमा करने की विधि परमात्मा यहाँ बता रहे हैं।
जी।
जितना हम अंतर्मुखी हो जाते हैं, अंदर जाते हैं, अपने आप को देखते हैं, अपने चलते हुए संकल्पों पर भी हमारा ध्यान जाता है कि ये संकल्प मेरे काम के हैं, ये क्यों चल रहे हैं, इसके पीछे क्या लक्ष्य है, तो हमारे संकल्पों पर कंट्रोल आता है। वो संकल्प जो कंट्रोल में चलते हैं, जैसा हम चाहते हैं वही संकल्प चलते हैं, वो शुद्ध हो जाते हैं, शक्तिशाली हो जाते हैं।
जी।
इसलिए परमात्मा हम सबको कह रहे हैं अपने संकल्पों को शुद्ध और शक्तिशाली बनाओ।
तब दूसरी आत्माओं के प्रति शुभ कामना, शुभ भावना आप रख सकते हो।
जी।
लेकिन उसके लिए अंतर्मुखी बनो, एकांतवासी बनो और अंदर जा कर के अपने चलते हुए संकल्पों पर ध्यान दो। ये संकल्प क्यों चल रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, किस लिए जा रहे हैं, कितना संकल्पों में व्यर्थ है, कितना साधारण है और कितने श्रेष्ठ और शुद्ध संकल्प हैं।
जी।
जब हम एकांतवासी बनते हैं, अंतर्मुखी बनते हैं, तो हम अपने संकल्पों की गति को देख सकते हैं और जिसका अपने संकल्पों की गति पर उसकी कहाँ जा रहा है, क्यों जा रहा है, उस पर ध्यान है, वो उसको कंट्रोल कर सकता है।
जी।
तो जब व्यर्थ कंट्रोल में आ जाता है तो उसके शुद्ध शक्तिशाली संकल्प कई आत्माओं का कल्याण कर देते हैं, उसके प्रति शुभ भावनाएं उसके अंदर पैदा होती हैं।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि मुरली अर्थात खजाना, मुरली की हर पॉइंट को शक्ति के रूप में जमा करना, यह है शुद्ध संकल्प शक्ति को बढ़ाना। शक्ति के रूप में हर समय कार्य में लगाना। अभी इस विशेषता का विशेष अटेंशन रखना है।
जितनी मुरली में ज्ञान की पॉइंट्स आई हैं, तो परमात्मा कहते हैं वो पॉइंट्स जितनी हैं वो एक लाइट है, वो लाइट है, प्रकाश है, ठोकर नहीं लगेगी, ज्ञान की पॉइंट्स हैं, लेकिन उसकी गहराई में अगर जाएंगे तो उस पॉइंट्स में, उस लाइट में माइट भरी हुई है, शक्ति है।
जी।
तो हर मुरली की पॉइंट को सिर्फ ज्ञान की रीति से, लाइट की रीति से नहीं लेना, लेकिन इससे हमारे जीवन में फ़ायदा क्या होने वाला है, इस अनुभूति को हम कैसे बढ़ाएं, उससे क्या शक्ति मिलेगी, माइट मिलेगी, उस पर ध्यान देना।
जी। जी।
तो बाबा कहते हैं मुरली की पॉइंट्स रिवाइज कर देना, दूसरों को सुना देना, ये तो एक लाइट है, लेकिन उस लाइट में शक्ति आ जाए, माइट आ जाए, उस पर मनन करो, चिंतन करो, उसके स्वरूप को देखो।
जी।
कोई भी बात, जैसे आत्मा का ज्ञान है, परमात्मा का ज्ञान है, घर का ज्ञान है, ज्ञान है, ज्ञान अलग चीज़ है, लेकिन इस ज्ञान से मुझ आत्मा को शक्ति क्या मिली? क्या मैंने अपने सब पुराने हिसाब किताब चुकतो कर लिए? क्या मैं आत्मिक स्थिति में रह कर के हर आत्मा को आत्मा समझ करके देखता हूँ? मेरी दैहिक दृष्टि समाप्त हुई है या सिर्फ आत्मा का ज्ञान है?
जी।
ज्ञान है, समझ है, लेकिन शक्ति वो है जिससे हमारी दृष्टि, हमारी वृत्ति, हमारे कर्म पवित्र और शुद्ध बन जाए, हमारे अंदर मन बुद्धि में कंट्रोलिंग पावर आ जाए।
जी।
ऐसे नहीं जो सोच रहे हैं वो सोच रहे हैं, ज्ञान है, लेकिन ज्ञान के बाद शक्ति नहीं है तो कभी भी अपने आप को हम कंट्रोल नहीं कर सकते।
जी।
इसलिए बाबा कहते हैं मुरली की पॉइंट्स को सिर्फ मनन चिंतन तक नहीं रखो, उसमें शक्ति क्या है उसका अनुभव करो।
हम्म, ज्ञान स्वरूप बनना है और उसके लिए जब तक शक्ति नहीं है तब तक स्वरूप भी नहीं बन सकते। परमात्मा कहते हैं कि शुद्ध संकल्प की शक्ति के महत्व को अभी जितना अनुभव करते जाएंगे उतना मनसा सेवा के भी सहज अनुभवी बनते जाएंगे।
पहले तो स्वयं के प्रति शुद्ध संकल्पों की शक्ति जमा चाहिए और फिर साथ-साथ आप सभी बाप के साथ विश्व कल्याणकारी आत्माएं, विश्व परिवर्तक आत्माएं हो, तो विश्व के प्रति भी यह शुद्ध संकल्पों की शक्ति द्वारा परिवर्तन करने का कार्य अभी बहुत रहा हुआ है।
विश्व परिवर्तन का बहुत बड़ा कार्य जो परमात्मा को करना है, उसमें व्यक्ति परिवर्तन, प्रकृति परिवर्तन, सबके परिवर्तन की आवश्यकता है।
जी।
परमात्मा कहता है जितना आपके पास शुद्ध संकल्प की शक्ति जमा होगी, उसके आधार से आप अपने संस्कारों का परिवर्तन पहले कर सकते हैं।
जी।
आपके अशुद्ध संकल्प, विकारी संकल्प पहले आपके शुद्ध संकल्प की शक्ति से बदलेंगे, फिर आपकी इतनी श्रेष्ठ शुद्ध मनसा होगी जो मनसा द्वारा आप परमात्म कार्य में मददगार बन सकेंगे। विश्व परिवर्तन का जो इतना बड़ा कार्य भी रहा हुआ है, उसके लिए आपके शुद्ध संकल्पों में वो शक्ति चाहिए जिससे आप मनसा सेवा करके इन आत्माओं को और इस प्रकृति को परिवर्तन कर सको, विश्व कल्याण का कार्य कर सको।
जी। हम्म, परमात्मा इसीलिए कहते हैं कि ब्रह्मा बाप समान अभी इस विशेषता को अपने में बढ़ाने का तपस्या के रूप में अभ्यास करना है। तपस्या अर्थात दृढ़ता संपन्न अभ्यास, साधारण को तपस्या नहीं कहेंगे। परमात्मा आगे कहते हैं कि परमात्मा सभी बच्चों को बहुत काल के राज्य भाग्य अधिकारी बनाना चाहते हैं, तो बहुत काल का समय बहुत थोड़ा है, इसलिए हर बात के अभ्यास को तपस्या के रूप में करने के लिए यह विशेष समय दे रहे हैं, क्योंकि समय ऐसा आएगा जिसमें आप सभी को दाता और वरदाता बन थोड़े समय में अनेकों को देना पड़ेगा। तो सर्व खजानों के जमा का खाता संपन्न बनाने के लिए समय दे रहे हैं। तो जब समय की इस नज़ाकत को थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि बहुत काल का पुरुषार्थ ही बहुत काल की प्रारब्ध बनाएगा, इसलिए वर्तमान समय जो आपके पास है उसमें इतना खाता जमा कर लो, भरपूर हो जाओ, जो अंत समय में पुरुषार्थ का जब समय नहीं रहेगा, अनेक आत्माएं आपके समीप आएंगी, तो उनके प्रति आप दाता, विधाता, वरदाता बन सको, उनको दे सको।
जी।
उसके लिए बहुत काल से शुद्ध संकल्पों में रहने का अभ्यास चाहिए।
जी।
तो अभी जो समय मिला है इसको शुद्ध संकल्पों से भरपूर करो, शुभ भावनाओं से भरपूर कर लो, तो अंत समय में आप इसके द्वारा बहुत सेवा कर सकते हो, दाता विधाता बन सकते हो, अनेक आत्माओं को वरदान दे सकते हो।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने समझा कि कैसे हम अपनी दृढ़ संकल्प की शक्ति की तपस्या से विश्व परिवर्तन कर सकते हैं। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि हमें सर्व शक्तियों का मालिक बनने के साथ-साथ विश्व सेवाधारी के संस्कार भी स्वयं में धारण करने हैं, अर्थात बालक सो मालिक बनना है।
परमात्मा ने कहा कि स्नेह का सबूत है समान बनना, इसलिए हमें संकल्प, बोल, कर्म व संबंध संपर्क में बाप समान बनने का अभ्यास करना है। परमात्मा ने कहा कि हमें शुद्ध संकल्पों की शक्ति से व्यर्थ को खत्म करना है तथा अन्य आत्माओं को भी अपनी शुभ भावना व शुभ कामना से परिवर्तित करना है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में हम इन्हीं महावाक्यों को और आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार। बालकपन और मालिकपन की स्थिति में अंतर। बालकपन अर्थात बाबा और मैं ये लगन। मालिकपन अर्थात बाप समान संपन्न स्थिति, शुद्ध संकल्प की शक्ति। व्यर्थ संकल्पों को सहज समाप्त कर दूसरों के प्रति भी शुभ भावना, शुभकामना के स्वरूप से परिवर्तन करती है। शुद्ध संकल्प की शक्ति को बढ़ाने की विधि, मुरली की हर पॉइंट को शक्ति के रूप में जमा करना और कार्य में लगाना। तपस्या अर्थात दृढ़ता संपन्न अभ्यास।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।